श्रुति संभे नार्थक शब्द भाग 14 आज जिक्र त से शुरू होने वाले शब्दों का तरणे यानि सूरज तरणी नाओ और तरणी युबती इसके बाद तरंग यानि लहर तुरंग यानि घोड़ा फिर तरी यानि गीला गीला करना गीला वगरा और तरे नाओ इसके बाद तराक जल्दी से और तडाग तालाब फिर तरक लॉजिक यानि दलील और तक्र मठा फिर तरण और दरण तरण का मतलब धंकाना और दरण ड़जन एक दरण दो दरण तीन दरण वगरा इसके बाद तीन और तिन तीन का मतलब त्री और तिन तिन का त्रिन इसके बाद तीली और तिली तीली का मतलब स्टिक जैसे मैच स्टिक या स्ट्रॉ और तिली स्प्लीन को कहते हैं अंग्रेजी में स्प्लीन और हिंदी में प्लीहा मनुश्य के शरीर के अंदर होती है तिली इसके बाद तुल तुल और तूल पहले वाला तूल का मतलब है तूल जाना कोई चीज तूल जाए तो हम कहते हैं कि ये चीज तूल गई है और इसके लावा एक और तूल होता है कि वो ऐसा करने पर तूल गया यानि तयार हो गया ततपर हो गया उतावला हो गया अड़ गया ऐसा करने के लिए वैसा क पिता के समान, पिता के जैसा, माता के जैसा वगेरा तुलिय। इसके बाद तूल, तूल का मतलब है cotton, वैसे उर्दू में भी एक तूल होता है, उसका मतलब होता है लंबाई, बात को तूल मत दो, इस तरह से sentence कभी सुने होंगे आपने, तूल देना, मतलब लंबा करना, खीचना, तो वो भी एक तूल होता है, इसके बाद तेज और तेज, तेज का मतलब चमक, डिगनिटी, स्प्लेंडर, मेजेस्टी, ओसमनेस, ब्रिलियन्स और तेज का मतलब है शाप, फास्ट, लाउड, तीवर, वगेरा दोस्तो ये छोटा सा वीडियो कैसा लगा जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में लिखकर मैं मुईन शमसी हूँ और ये चैनल है नोब अकवास, बातें खास, हमारे आने वाले वीडियोज का कीजिए इंतिजार और पिछले वीडियोज भी जरूर देखिए, सलाम हिंदोस्तान